Good afternoon students, आज हम आपके साथ संचेन बुक का पहला चैप्टर पढ़ेंगे और वे चैप्टर है हरिहर काका हरिहर काका जो चैप्टर है यानि जो पार्थ है ये मिथिलेश्वर जी के द्वारा रचित है और इनके बारे में यानि लेखक परिचे की बात करें तो प्रसित कथाकार मिथिलेश्वर जी का जनम जो है बिहार के बुजपुर जिले में हुआ इन्होंने हिंदी में MA की और फिर PhD की शिक्षा प्राप्त की ये वेबसाइक यानि की बिजनिस तोर पे इन्होंने अध्यन कारे से जुड़े रहे इन्होंने टेचिंग का कारे किया है ना इन दिनों ये आरा के विश्वर द्याले में रीडर पद पर कारे कर रहे हैं इन्होंने अपनी रचनाओं में ग्रामीन जन जीवन को के जो चित्रन है उनको बड़े यथार्थ वादी डंग से है ना हमारे समुख रखा है और इनकी कहानियों के जो नाम है वो है बाबुजी, नेगना का, निर्ने, हरीहर काका इन्होंने बहुत अच्छे सी कहाने लिखी अब हम बात करेंगे जो ये पार्थ है हरीहर काका इसके रूपरेखा की बात करते हैं तो ये पार्थ बिसिकली है क्या देखे बच्चे ग्रामीन जीवन को आधार बनाकर लिखी गई इस कहानी में पारिवरिक संबंद, संबंदों में व्यापत मनुष्य की स्वार्थी प्रवर्ती को उजागर किया गया है देखें आज जो परिवार हैं उसमें किस प्रकार जो रिष्टे हैं केवस्वार्थ पे बेस्ट हैं उसका यहाँ पर बड़ा ही मानुविय रूप से चित्रत किया गया है कई बाद व्यक्ति अपनों के बीच भी पराया हो जाता है। साथ ही ये कहानी बदलते पारिवारिक मुल्यों को भी अभी व्यक्त करती है। कथाकार यानि की लेखक जो हैं वो हरीहर काका के द्वारा उनके वृद व्यक्ति की स्थिति को व्यप्त करते हैं यानि हरीहर काका जो हैं एक अधेड उम्र के व्यक्ति हैं यानि वृद एज ग्रूप में हैं और लेखक ने यहां पे उनके एज ग्रूप को लेके बताया है क उन्हें अपने इस एज में कैसे कैसे मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। किस प्रकार एक विद्व्यक्ति जो है परिवार का प्यार और अपनापन पाने की चाहर रखता है जो उसे नहीं मिल पाता। क्योंकि परिवार के जो सभी सदसे हैं स्वार्थ के वश्यबूत हो गए हैं और कोई भी बिना स्वार्थ के उसकी मतलब जो विद्व्यक्ति है सेवा नहीं करना चाहता। वहीं दूसरी और, ये तो हो गया परिवार के जो रिष्टे हैं, किस प्रकार आज स्वार्त में बदलते जा रहे हैं, इसके इलावा समाज में जो महान जगा माने जाने हैं, हम मंदिर, गुरुद्वारा, इन से संबंदित जो भी हमारे स्थल होते हैं, जो आपने सुना होग उसका भी खंडन किया गया, कैसे इस पार्ट में हैं परिवार के साथ साथ धरम के नाम पर ठगने वाले धर्माचारें की स्वार्थ लिपसा को अभिव्यक्त करते हुए, धरम की आड में पल रही हिंसा वृति को भी उजागर किया गया है, ये कहानी आज के ग्रामीन जीव की ही नहीं, बलकि शहरिय जीवन के यथार्थ होता है, सच्चाई को भी भी अभिदियत करती है, तो बच्चे ये तो हो गया हमारा पार्ट परिवेश की किस जो टॉपिक है, वो क्या है, अब हम आपको ये जो पार्ट है, हरी-हर काका पार्ट पर ले चलते हैं, देखिए प्रस्तुत कहानी लेखक यानि जो कथावाचक कौन है लेखक स्वयम लेखक के गाउं की कहानी है और इस कहानी के प्रमुक पात्र जो है यानि जो मेन करेक्टर है वो है हरी हर काका और मैं आपको बता चुके हैं वो अधेर उम्र के हैं व्रिधावस्ता में हैं लेखक ने इस ये जो पार्ट है अपने कई उदेश्यों के साथ हमारे सामने आया है इस पार्ट में समाज की बिगर्टी दशा का उलेक है परिवार तथा समाज में रिष्टों का क्या महत्व रह गया है परिवार और धरम में भड रहे लालच के प्रती लोगों को सच्छेत किया गया है साय उदेश्यत है इस पार्ट लेखक के पार्ट को लिखने से हैं अब हम आपके साथ पार्ट की बात करेंगे लेखक हरी हर काका का बहुत सम्मान करते हैं यानि बहुत इज़त करते हैं वे उनके पडोसी हैं हर काका के पडोसी कौन है लेखक एक पिता अपने बच्चे से जितना प्यार करता है, उससे भी कहीं जादा प्यार हरी हर काका लेखक से करते हैं, लेखक की जो पहले दोस्ती है वो हरी हर काका से ही हुई थी, काका जो हैं लेखक से कोई भी बात नहीं चुपाते, वे अपनी सारी बाते जो हैं वो लेखक से करते हैं, लेकिन कुछ दिनों से काका ने लेखक से कोई बात नहीं की अब हम आपको ये बताते हैं कि गाउं जो हैं उसकी कुल आबादी जो है वो ढाई तीन हजार होगी गाउं में तीन प्रमुक स्थान है सबसे पहले गाउं के पश्चिम किनारे बड़ा सा तलाब है मद्धी यानि बीच में इस तित बर्गत का पेड और पूरब में ठाकुर जी का विशाल मंदिर जिसे गाउं के लोग उस मंदिर को उस पर्टिकुलर जो मंदिर है उसको ठाकुर बारी के नाम से जो है वो जाना जाता है ठीक है अब ठाकुर बारी की जो ठाकुर बारी से ही थोड़ा सा इसकी बारे में आपको बताएंगे कि जो ठाकुरबारी है इसकी सापना के समद्ध में कहानी जो है प्रचलित है गाउं में वो क्या कहानी प्रचलित है वो कहानी ये है कि कहीं से एक संथ आकर इस स्थान पर ज्छोंपडी बनाकर रहने लगे अब तो ये बहुत बड़ा ठाक शाम यहां ठाकुर जी की यानि इश्वर की भगवान की पूजा करते थे, लोगों से मांग कर खा लेते थे, बाद में लोगों ने चंदा इकठा करके यहां छोटा सा मंदिर बनवा दिया, जैसे